Praise the Lord. प्रिय परमेश्वर के लोगों, हमारे उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के पवित्र नाम से मैं आप सभी लोगों को फिर से परमेश्वर के वचन के बाग में स्वागत करता हूं। प्रियो, हम लोग देरी ना करें, आंखें बंद करते हुए प्रार्थना करेंगे। प्रार्थना करने के बाद परमेश्वर के वचन की ओर हम चले जाएंगे। धन्यवाद परमेश्वर पिता, मैं इस वक्त में आपके कदमों में आया हूँ। प्रभु जी, तेरे वचन को बताने के लिए मुझे आप सहायता करें और तेरे वचन को सुनने वाले सभी मेरे आत्मीय परिवारों को आप आशीष करें। इन वचनों को ध्यान करने के लिए, सुनने के लिए उनके अंदर एक धीरज दीजिए। कोई भी प्रकार के समस्याएं, रुकावटें ना रहें। आप हमें संभाल कर प्रभु, आज जिस वचन को ध्यान करने वाले हैं उस पूरे वचन के भाग को तेरे हाथों में समर्पित करते हैं। पवित्र आत्मा, आप हमें चलाइए। आपको धन्यवाद मिले, यीशु को महिमा मिले। परमेश्वर तेरे नाम हमेशा स्तुति के योग्य बने रहें। सारे प्रार्थना यीशु मसीह के पवित्र नाम से विनती करता हूं पिता, आमीन। प्रियो, मैं विश्वास करता हूं आप सभी लोग प्रभु यीशु मसीह की दया से अच्छे हैं। इस वक्त में मैं आप सभी लोगों को पहले, पिछले दिन हम लोग ध्यान किए थे Saul के जीवन के बारे में। आज हम लोग दाऊद के जीवन के चरित्र को ध्यान करने वाले हैं। दाऊद जो है इज़राइल और यहूदी यानी कि बारह गोत्र के ऊपर दूसरा राजा है। दाऊद के जीवन में व्यक्तिगत गुणों को जानने से पहले पहले दाऊद का एक ब्रीफ इंफॉर्मेशन यानी कि छोटा सा संक्षिप्त में विवरण बताना चाहता हूँ। दाऊद के बारे में बताना है तो बहुत काफ़ी लंबी टाइम होता है, फिर भी छोटा सा समय मैं आपको बताना चाहता हूँ। एक दो तीन मिनट में मैं ख़त्म करूँगा दाऊद के जीवन में क्या क्या घटना घट चुकी। सबसे पहले बतलहम में दाऊद रहता था। वहाँ पर सामुएल नबी क्या करता है, परमेश्वर ने कहने से Saul तो अभी राजगद्दी से उतरने वाले हैं, तो इसलिए दूसरे राजा को नियुक्त करना है। परमेश्वर सामुएल को बतलहम में भेजते हैं यिशै के घर पे। यिशै के घर यानी कि दाऊद के पिताजी, वहाँ पर जाकर सामुएल देखता है दाऊद के भाई लोगों को, तो वहाँ पर परमेश्वर इनकार करते हैं कि इन, इनमें से किसी को नहीं चुना हूँ। आखिर में दाऊद आता है। दाऊद को परमेश्वर ने सामुएल को कहते हैं कि इसी को राजा बना देना। ये राजा बनने के बाद Saul के अंदर दुष्ट आत्मा आता है, इसलिए उसको भगाने के लिए दाऊद Saul के पास चला जाता है। वहाँ पर वीणा बजाते हुए दाऊद Saul के अंदर के दुष्ट आत्मा को भगाते रहता है। तो इसलिए वहाँ पर जाकर Saul के पास पहुँच जाता है और उन बातों के बाद दाऊद दाऊद क्या करता है, Saul के हथियारों को उठाने वाला वहाँ पर बन जाता है। इसके बाद एला के जगह में इज़राइल के लोग जब युद्ध करते समय में दाऊद के भाई लोग भी वहाँ पर युद्ध करने के लिए जाते हैं। दाऊद के पिताजी यिशै ने बताते हैं, जाओ तुम्हारे भाई लोगों का हालचाल पूछ के उनको खाना दे के आ जाना। तो दाऊद भी वहाँ पर उनको देखने के लिए जाता है। तो वहाँ पर युद्ध के जगह में दाऊद को वहाँ पर परिस्थिति को देखकर दाऊद को खुद लड़ना पड़ा। तो दाऊद को वहाँ गोलियत को गोलियत को दाऊद क्या करता है, वहाँ पर हरा देता है। तो इसके बाद दाऊद Saul के जो बेटा योनाथन, उसके साथ दाऊद का दोस्ती यार हो जाता है और लोग क्या करते हैं, दाऊद को तारीफ़ करना शुरू करते हैं।
और इसके वजह से Saul को बहुत गुस्सा आ जाता है। तो दाऊद को Saul ने मारने के लिए कोशिश करता है। और इन बातों के बाद, अ, Saul के बेटी के साथ दाऊद का शादी हो जाता है। अ, और इसके बाद Saul और भी गुस्सा हो जाता है दाऊद के ऊपर। सो दाऊद का, अ, जीवन के वजह से विषय में लेकर योनातान क्या करता है, अपने बाप से बातचीत करता है कि आप क्यों उसके साथ ऐसे हो। तो फिर दा-, Saul दाऊद को मारने के लिए प्रयास करता है। तो दाऊद, Saul के बेटी मीका क्या करती है, एक गुड़िया को रख कर तो वहाँ पर <clears throat> बचाती है। तो इसके बाद Saul ने दाऊद को मारने के लिए, अ, तीन ग्रुप को भेजते हैं। तो पहला ग्रुप दाऊद को मारने के लिए कुछ लोग आते हैं, सैनिक लोग, लेकिन वहाँ पे क्या हो जाता है, दाऊद को मारने के लिए आए हुए लोग, अ, नबूवत करने लगते हैं। फिर दाऊद, Saul ने दूसरा ग्रुप भेजते हैं, वहाँ पर भी वो लोग भी नबूवत करते हैं। और आखिर में Saul आता है तो मस-, दाऊद को मारने के लिए, तो Saul <clears throat> नंगे होकर वो भी क्या करते हैं, नबूवत करता है। इसके बाद, अ, योनातान यानी कि Saul के बेटा और दाऊद के बीच में बातचीत होता है। तो योनातान दाऊद के बेटा दाऊद को Saul के हाथ से बचाता है। और इन बातों के बाद क्या होता है, दाऊद उधर से भाग जाता है Saul से। अ, नबी अहीमेलेक के पास जाकर पहुँच जाता है। तो वहाँ पर मेज के ऊपर रहने वाले रोटी को खाता है। आप सभी को पता है घटना। तो ये घटना Saul को पता होते ही Saul क्या करता है, अहीमेलेक याजक को और उसके साथ पचास याजकों को मार देता है। तो इन बातों के बाद दाऊद क्या करता है, कई सारे, अ, फिलिस्तियों के साथ कई सारे युद्ध करता है। तो एक जगह में, अ, Saul दाऊद को मारने के लिए फिर से आता है, लेकिन Saul को रोककर परमेश्वर ने दाऊद को बचा लेते हैं। और इन बातों के बाद एक नादाब करके एक व्यक्ति रहता है। अ, दाऊद नादाब के पास कुछ मदद के लिए भेजते हैं। तो उस वक्त में नादाब इनकार करता है। नादाब को एक पत्नी रहती है अबीगैल करके। तो उस, अ, नादाब को दाऊद ने मारने के लिए तैयार हो जाता है। तो अबीगैल आकर नादाब को बचा लेती है और परमेश्वर आखिरी में नादाब को मारने के बाद अभी अबीगैल को, आ, दाऊद ने क्या करता है, शादी करते है, सारा घटना। और <clears throat> इन बातों के बाद बहुत सारा युद्ध होता है वहाँ पर नीचे। और पूरी रीति से Saul मरने के बाद राज, दाऊद राजा बनता है। और उसके बाद दाऊद के परिवार के बारे में आप लोग जानते हैं। परमेश्वर ने दाऊद को बहुत सारे वहाँ पर, आ, प्र-, आ, प्रॉमिस करते हैं, ठीक है ना। तो इन बातों के बाद दाऊद क्या करता है, आ, योनातान के बेटा मेफीबोशेत को मदद करता है, क्योंकि प्रॉमिस किया था योनातान को दाऊद ने। तो उसके बाद दाऊद क्या करता है, आ, उरिया, आपको पता है उरिया के पत्नी के साथ गलत व्यवहार करता है। वो पाप करने की वजह से नातान नबी आकर दाऊद को, आ, एक चेतावनी देते हैं। तो उसकी वजह से, आ, उरिया के, उरिया को भी दाऊद मरवाता है और उसके बाद उरिया के पत्नी को पत्नी बना लेता है दाऊद ने। तो उसके द्वारा पैदा होने वाले पहला बेटा जो है मर जाता है। तो इसके बाद उसके परिवार में बहुत सारा समस्या हो जाता है। तो।
आखिर में आ, हम लोग सा, सालोमोन के जीवन के बारे में देखने वाले हैं। सालोमन आता है, सालोमन को दाऊद ने अपने राज्य गद्दी को देता है। तो सामुएल सालोमन को दाऊद ने बहुत सारे अच्छे अच्छे विचारों को देते हुए राजा बना देता है। तो ये था दाऊद के एक ब्रीफ इंफॉर्मेशन, यानी कि संक्षिप्त विवरण। दाऊद के परिवार के बारे में अगर हम लोग जानना चाहते हैं, दाऊद के व्यक्तिगत जीवन के अंदर अगर हम लोग कदम बढ़ाने से पहले पहले दाऊद के परिवार के बारे में ध्यान करना पड़ेगा। दाऊद के परिवार में दाऊद के परिवार में बहुत सदस्य लोग हैं और बहुत ही अच्छे एक परिवार था। दाऊद के परिवार में सबसे पहले उसके माँ के बारे में, माँ के विषय में तो हमें पहला राजाओं के, दूसरे राजाओं के, या पहला इतिहास वहाँ पर हो या पहला सामुएल, दूसरा सामुएल, कहीं पर भी वहाँ पर माँ के प्रति या माँ के बारे में कोई भी शब्द मैं तो नहीं देखा हूँ। लेकिन दाऊद ने अपने भजन संहिता में एक ऐसे शब्दों के द्वारा अपने माँ के विषय में कहते हैं परमेश्वर के सामने। भजन संहिता का 116वां अध्याय का 16वां पद को मेरे साथ पढ़िएगा। हे यहोवा सुन, मैं तेरा दास हूं और तेरा दास, मैं तेरा दास और तेरी दासी का पुत्र हूं। दाऊद ने परमेश्वर के पास जब निवेदन करने लगा, परमेश्वर के पास जब विनती करने लगा, ऐसे शब्दों को इस्तेमाल करके विनती करने लगा, मैं तेरे दासी का बेटा हूं। तेरे दासी, दासी किसको कहा जाता है? परमेश्वर के पथ पे जीने वाले, परमेश्वर के मार्ग में जीने वाले, परमेश्वर के इच्छा पर जीवन बिताते हुए परमेश्वर में ही उनके मन हमेशा लगे रहता है, उन्हीं को हम परमेश्वर के दास कहते हैं, परमेश्वर के भक्त कहते हैं। इसलिए दाऊद ने अपने माँ के जीवन से यह पहचान लिया था कि अपने खुद माँ जो है परमेश्वर के मार्ग में जीने वाली। देखिएगा, दाऊद के माँ भी एक परमेश्वर के भक्त नहीं थी। दाऊद के पिताजी के बारे में अगर आप ध्यान करना चाहते हैं, दाऊद के पिताजी भी एक अच्छे एंसेस्टर, यानी कि पूर्वजों, अच्छे पूर्वज ले वो उनके उनके पिताजी हो या उनके दादा हो, अच्छे एक खानदान में आने वाले लोग हैं। आप दाऊद के बारे में या दाऊद के पिताजी ईसाई के बारे में जब भी याद करते हो, दाऊद के पिताजी के बारे में जब भी आपको याद आता है तो तुरंत आपको याद आना चाहिए रूत के बारे में। रूत का चौथा अध्याय सत्रह वचन जाके पढ़ते हैं तो वहां पर रूत को बोझ के द्वारा उबेद नाम का एक व्यक्ति पैदा होता है और उबेद का बेटा ईशई है और ईशई का बेटा दाऊद है। देखो, रूत के जीवन में परमेश्वर के लिए जीना, जिस परमेश्वर को नओमी स्वीकार की थी यहोवा को, उसी परमेश्वर के लिए मैं जीना है, उसी नओमी के साथ में रहना है, उसी देश में रहना है। परमेश्वर के प्रति कितना प्रेम था रूत को। ऐसे परिवार में, ऐसे कोख के अंदर निकला हुआ एक वंश में आया हुआ दाऊद था।
दाऊद, दाऊद के पिताजी के अगर इतिहास को देखेंगे तो वो भी एक अच्छे परिवार के एक व्यक्ति हैं। दाऊद के भाई लोगों के बारे में अगर आप ध्यान करते हैं, दाऊद के भाई लोग लगभग आठ लोग हैं, उनमें से एक का व्यक्ति का नाम नहीं है, बल्कि सात लोगों का पूरे नाम वहाँ पर बाइबल में दिया गया है। आप अगर जाकर पहला इतिहास का दूसरा अध्याय तेरह से लेकर सत्रह पद तक बढ़ते हैं, वहाँ पर जेठा एलियाब और दूसरा अबीनादाब और तीसरा शिमा, चौथा नथनिएल, पांचवा रद्दै और छठवां ओमे ओसेम और सातवां दाऊद, और उनको बहन, दो बहन भी थे। ऐसे उनके परिवार बहुत बड़ा परिवार है प्रियो, बहुत बड़ा परिवार है, बहुत अच्छे परिवार है। और इन परिवार के इतने सदस्य लोगों के अंदर, इतने सदस्य लोगों के अंदर परमेश्वर ने सामुएल को कहा, आप उस परिवार में जाकर मेरे लिए एक राजा बनाना, मेरे प्रजा के ऊपर राजा बनाना। तो सामुएल ने जाकर सभी लोगों को जब गिनने लगा, पहले आ गया आ, किसके, एलियाब के ऊपर, अबीनादाब के ऊपर, शिमा के ऊपर, ऐसे एक एक व्यक्ति को सामुएल ने देखने लगा। परमेश्वर ने उन सभी को क्या कर दिए, इनकार कर दिए, किसी को पसंद नहीं किए। परमेश्वर ने कहा ये सब लोग अयोग्य, मेरे काम करने के लिए योग्य नहीं है। तो आखिरी में सामुएल ने इसे से पूछते हैं, आपको कोई और बेटा है क्या? वो बोलता है कि हाँ, एक और बेटा है। प्रियो, जीवन में दाऊद ने किए हुए अपने जीवन के कदमों में सौ में अंठानबे प्रतिशत अपने जीवन हमेशा परमेश्वर के लिए जीवन बिताया, परमेश्वर के मार्गों में जीवन बिताया, परमेश्वर की इच्छा पर जीवन बिताया उसने। इसलिए दाऊद के जीवन में सबसे पहले एक अच्छे कैरेक्टर्स, दाऊद के जीवन में सबसे पहले स्वभाव को हम देखने वाले हैं। अभी हम दाऊद के व्यक्तिगत जीवन के अंदर घुसने वाले हैं। अभी दाऊद के एक ब्रीफ इंफॉर्मेशन देख लिए, एक संक्षिप्त विवरण, और उसके अंदर दाऊद के परिवार के बारे में ध्यान लिए, ध्यान कर लिए, क्योंकि दाऊद के परिवार किस रीति से रहा। अभी दाऊद के व्यक्तिगत जीवन के ओर हम लोग चल पड़ेंगे। दाऊद के व्यक्तिगत जीवन में सबसे पहला एक व्यक्ति, उसका सोच और उसका जीवन हमेशा ऐसे ही रहता था। सबसे पहला दाऊद बचपन से लेकर, बचपन से परमेश्वर के हृदय को जानकर, परमेश्वर के हृदय को जानकर उसी पथ पे जीने वाले एक व्यक्ति था दाऊद ने। उसके जीवन में हमेशा यही सोचते रहता था कि परमेश्वर के हृदय में आखिर क्या है, परमेश्वर के मन में आखिर क्या है, उसको मैं जानना चाहिए। परमेश्वर के मन के अंदर रहने वाली चीजों को जानकर उसी के अनुसार अपने जीवन को बिताना चाहिए। जिंदगी भर परमेश्वर क्या चाहते हैं वही करना चाहिए। ये केवल जानने के बचपन से, क्योंकि उसके माँ भक्तिनी थी, उसके बाप भी एक परमेश्वर के दास थे, बचपन से परमेश्वर के हृदय की बातों को जानना।
इसलिए परमेश्वर ने कहा सामुएल को, जब दाऊद के भाई लोगों को जब सामुएल ने देखा तब उस समय में परमेश्वर ने क्या कहा सामुएल को, देखिएगा पहला सामुएल का सोलहवां अध्याय सातवां सातवां पद में, परंतु यहोवा ने सामुएल से कहा, ना तो उसके रूप पर दृष्टि कर और ना उसके ढील की ऊंचाई पर, क्योंकि मैंने उसे अयोग्य जाना है। वो सभी लोग अयोग्य है, उस राजा बनने के लिए लायक नहीं, क्योंकि यहोवा का देखना मनुष्य का सा नहीं है। मनुष्य तो बाहर रूप देखता है, परंतु यहोवा की दृष्टि मन पर रहती है। परमेश्वर की दृष्टि मन पर रहती है। इसलिए प्रेरितों के कामों के वर्णन तेरहवां अध्याय इक्कीस से लेकर बाईसवां पद तक जाके पढ़ते हैं तो परमेश्वर के वचन को वहां पर ऐसे जिक्र किया गया है, मुझे एक मनुष्य यिशै का पुत्र दाऊद मेरे मन के अनुसार मिल गया है। दाऊद के बदले में जब एक राजा दूसरे राजा को जब बनाने के लिए परमेश्वर ने सोचे, उस वक्त में परमेश्वर ने देख रहा है कि उन परिवारों में कौन ऐसे व्यक्ति है जो परमेश्वर के मन के अंदर रहने वाले काम को करने वाला है। हर एक एक व्यक्ति को परमेश्वर ने हर एक एक व्यक्ति के हृदय को देख रहा है, लेकिन दाऊद के हृदय में ही केवल परमेश्वर के प्रति परमेश्वर के मन को जानने वाला। प्रिय परमेश्वर के लोगों, दाऊद किस रीति से अपने जीवन में बचपन से परमेश्वर के मन को, परमेश्वर के हृदय में कौन सा चीज छिपा हुआ है उसको जानने के लिए तड़पता था और उसको जानकर उसको पूरा करने के लिए कोशिश करता था। ऐसे आज हमारे जीवन में भी परमेश्वर ने छियासठ किताब हमें हमारे हाथों में बाइबल दिए हैं पवित्र आत्मा के द्वारा। वो जो परमेश्वर का वचन हमारे जीवन में परमेश्वर के मन की बातें हैं, परमेश्वर के दिल की बातें हैं। परमेश्वर ने मनुष्य जाति को क्या बताना चाहते थे, परमेश्वर ने मनुष्य जाति को क्या समझाना चाहते थे, किस रास्ते में रहना चाहिए, किस पद में जाना चाहिए, क्या करना है, क्या नहीं करना है, सारे चीज को परमेश्वर ने अपने मन की बातों को बताना चाहता था। इसलिए वो सारे चीज को छियासठ किताब बनाकर परमेश्वर ने हमारे और आपके हाथ में दिए हैं। आप बाइबल के द्वारा या परमेश्वर के वचन के द्वारा परमेश्वर के हृदय की बातों को जानना है। परमेश्वर बहुत चाहते हैं कि आप परमेश्वर की इच्छा पूरा करें। परमेश्वर की इच्छा पूरा करना है तो पहले परमेश्वर के मन की बातों को जानना चाहिए। प्रियो, आज दुनिया में हम लोग क्या बहुत कुछ जानते हैं। दुनिया में कौन सा पढ़ाई अच्छा है, दुनिया में कौन सा खाना अच्छा है, कहाँ पर हम पैसा कमाएंगे, कमा सकते हैं, बहुत नॉलेज है हमारे जीवन में। लेकिन परमेश्वर के मन की बात को कितने लोग जानकर उसके, उसी को अपने जीवन में पूरा करना चाहते हैं। तुम्हारे हृदय को परमेश्वर देख रहा है। जक्कई के हृदय को परमेश्वर ने देख ली। जक्कई यीशु मसीह को देखना चाहता था, इसलिए यीशु मसीह ने जक्कई के हृदय को देखकर यीशु मसीह ने कहा, जक्कई तो उतर के आ जाओ, मैं आज आपके घर पे मैं रहना चाहता हूँ, है ना। जब वो उसने घर चला गया, अपने सारा संपत्ति को लोगों को बांट लिया, तुरंत उसके दिल के अंदर रहने वाले वो बात के अनुसार यीशु मसीह ने पहचान लिया, इसके अंदर पछतावा आ गया है। देखो, यीशु मसीह के हृदय के, मनुष्य के हृदय में क्या चल रहा है वह परमेश्वर जान रहा है। इसलिए तुम्हारे हृदय में क्या चल रहा है आज, परमेश्वर की बातों को पूरा करना चाहते हैं। यीशु मसीह की प्रार्थना हम सब लोग करते हैं, अ, स्वर्ग में तेरे इच्छा जैसे पूरी होते हैं वैसे पृथ्वी पर भी हो जाए।
हम कितने लोग स्वर्ग में परमेश्वर के दूतों ने करने वाले काम के संसार में कर रहे हैं। परमेश्वर चाहते कि स्वर्ग में मेरी इच्छा कैसे पूरा हो रहा है, वैसे संसार में भी क्या हो जाए, पूरा हो जाए। दाऊद ने उस काम को, उस कदम को उठा लिया। दाऊद ने जीवन में बचपन से लेकर परमेश्वर के हृदय को जाना, परमेश्वर के लिए जिया, परमेश्वर के मन की बातों को जाना। इसलिए दाऊद ने काफी सारे भजन संहिता को लिखा। उसको देखिएगा परमेश्वर ने क्या चाहते हैं, परमेश्वर के मन में क्या है, परमेश्वर के हृदय में क्या चीज छिपा हुआ है, सारा चीज को दाऊद ने क्या कर दिया है, लिखा है। क्योंकि दाऊद ने सबसे पहले परमेश्वर के हृदय को जानने वाला, परमेश्वर के मन में क्या है उसको जानना चाहता था। कई सारे माता पिता ने अपने बच्चों को बोलते हैं, मेरे मन में जो है आप नहीं समझ पा रहे हैं, मेरे दुख को नहीं समझ पा रहे हैं, मेरे वेदना को नहीं समझ पा रहे हैं, मेरे कष्ट को नहीं समझ पा रहे, मेरे दिल के अंदर रहने वाले बातों को थोड़ा समझो। कई सारे माता पिता के जो कई सारे जवान बेटा बेटी लोग हैं, माता पिता का दिल को ना समझते हुए गलत काम करते हैं। वैसे ही आज हम परमेश्वर के हृदय को ना जानते हुए, ना पहचानते हुए, हम परमेश्वर के हृदय के अंदर हम उतरना नहीं चाह रहे हैं। बस हम हमारे मन के अनुसार जीवन बिता रहे बिना परमेश्वर के मन के अनुसार जीवन बिताना नहीं चाह रहे हैं। इसलिए प्रियो, दाऊद के जैसे सबसे पहले दाऊद एक परमेश्वर के मन को जानने वाले एक व्यक्ति था और जानकर उसी के अनुसार अपने जीवन को बिताने वाले एक व्यक्ति था। दूसरा, दाऊद के जीवन में एक और कैरेक्टर था। दाऊद एक जिम्मेदारी से प्रयास करके जिम्मेदारी से जीवन बिताने वाले एक मनुष्य था। दाऊद ने जब गोलियत को मारने का समय आ गया, जब मैंने उस ब्रीफ इंफॉर्मेशन में बताया, एला जगह में जब गोलियत के साथ जब इज़राइल के लोग युद्ध कर रहे थे, तो गोलियत के उस आवाज को सुनकर Saul ने डर गया, इज़राइल लोगों ने डर गए, जितने भी प्रजा थे सब लोग डर गए, सब लोग की कोई भी गोलियत के साथ लड़ने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन वहां के परिस्थितियों को देखकर, वहां के माहौल को देखकर दाऊद को खुद वहां पर उसके साथ लड़ना पड़ा। दाऊद के लिए, गोलियत के साथ दाऊद लड़ने के लिए प्रयास कर, तैयार हो गया। तो उस वक्त में राजा Saul था। Saul राजा ने दाऊद से पूछे, क्या आप उससे मार सकते हो? आप तो छोटे हो, हाँ, युद्ध करने का कोई भी आपको पता नहीं है, कैसे मार सकते हैं? तो उस समय में दाऊद ने कहा है Saul राजा को, राजा देखिएगा पहला सामुएल का सत्रह अध्याय चौंतीस से लेकर पैंतीस वचन तक अगर आप पढ़ते हैं, दाऊद ने Saul से कहा, तेरा दास अपने पिता की भेड़ बकरियां चराता था, अपने पिताजी का भेड़ बकरियों को चराता था, और जब कोई सिंह व भालू झुंड में से मेमने को उठा के लेके गया, तब मैंने उसका पीछा करके उसे मारा और मेमने को उसके मुंह से छुड़ाया। और जब उसने मुझ पर चढ़ाई की, तब मैंने उसके केश को पकड़कर उसे मार डाला। दाऊद बता रहे कि मेरी पिताजी के भेड़ों को, मेरी पिताजी के बकरियों को जब मैं चराता था, मेरा नहीं है, मेरा पिताजी का है, जब मैं उनको चराता था, अगर उस झुंड में अगर कोई भी जंगली जानवर आकर पकड़ के लेके जाता है, मैं उसको पीछा करके, उसको मार के, उसको घात करके उनके हाथों से, उन जानवरों के हाथों से मेरे पिताजी के भेड़ और बकरियों को छुड़ाता था मैंने। देखो दाऊद के जीवन में दाऊद बता रहा है कि राजा, मेरे पिताजी के भेड़ बकरियों को जब मैं चराता था, जिम्मेदारी से अपने जान को कुर्बान करना। पिताजी ने काम दिए थे बेटा को, बेटा तुम मेरा भेड़ बकरियों को चराना। बालक बेटा जंगल में जाकर भेड़ बकरियों को चराते समय में अपने जान को कुर्बान करके, जान के ऊपर प्यार नहीं है, बस उसके दिमाग में यही चल रहा है कि मेरे लिए एक जिम्मेदारी दिया है, मेरे लिए एक काम दिया है, मैं उसको प्रयास से करना चाहिए। अपना यानी कि अपनी जिम्मेदारी, हर एक एक व्यक्ति को यहाँ पर एक एक जिम्मेदारी दिया गया है। चाहे कोई भी प्लेटफॉर्म में आप रह सकते हो, आपको एक जिम्मेदारी दिया है। शायद एक मनुष्य ने आपको एक जिम्मेदारी दिया है, शायद आपको परमेश्वर ने एक जिम्मेदारी दिए हैं, या कोई भी एक पिताजी ने आपको एक जिम्मेदारी दिए होंगे, एक माँ ने आपको जिम्मेदारी दिए होंगे। आपको हर एक एक व्यक्ति को एक एक जिम्मेदारी है। जिम्मेदारी के बिना जीवन बिताने वाले उसको आलसी बोलते हैं, उसका जीवन वेस्ट है। हर एक एक व्यक्ति को एक जिम्मेदारी है, वो जिम्मेदारी को प्रयास से करना चाहिए, आलसीपन से नहीं है। प्रयास से, कोशिश करके। वो जिम्मेदारी में आप आलसीपन ना दिखाएं, वो जिम्मेदारी में आप लोग धोखा ना दें। यीशु मसीह ने एक समय में पतरस से पूछे, क्या पूछे? पतरस, आप मुझसे प्रेम करते हो? पतरस ने कहा, प्रभु यीशु मसीह मैं आपको प्रेम करता हूं, आप तो जानते हैं कि मैं कितना आपसे प्रेम करता हूं। यीशु मसीह ने उस समय में क्या कहा? अगर आप मुझसे प्रेम करते हो तो अभी यूहन्ना रचित सुसमाचार इक्कीसवां अध्याय पंद्रह से लेकर सतवां पद, सात, सत्रह पद तक, अगर आप मुझसे प्रेम करना चाहते हो, आप मुझसे प्रेम करते हो तो क्या करना है? मेरे मेमने को चरा, मेरे मेमने को चरा। मेमने मतलब है यीशु मसीह के पथ पे जीने वाले, यीशु मसीह के मार्ग पर यीशु मसीह के जैसे बनकर यीशु मसीह के ही लिए जीवन बिताने वाले विश्वासियों को यहां पर मेमने कहा गया है। यीशु मसीह ने कहा पतरस को, जब तुम कलीसिया बनाते हो, जब तुम सुसमाचार का प्रचार शुरू करते हो, उस वक्त में तू क्या करना है पतरस? मेरे मेमने को क्या करना है? चराना है। चराना मतलब है ये घास देकर नहीं है, उनको परमेश्वर के वचन के द्वारा, आत्मिक जीवन के द्वारा, आत्मिक उन्नति के द्वारा, आत्मिक चीजों के द्वारा, आत्मिक वचनों के द्वारा, आत्मा में उन लोगों को चराना चाहिए, आत्मिक बातों के द्वारा। पतरस को कहा यीशु मसीह ने, अगर आप मुझसे प्रेम करते हो तो आप एक काम करना पतरस, मेरे मेमने को चरा। फिर से दू-, दूसरा बार यीशु मसीह ने पतरस से पूछे, पतरस तुम मुझसे प्रेम करते हो? पतरस ने कहा, प्रभु आप तो जानते हैं कितना प्रेम करता हूं। यीशु मसीह ने क्या कहा दूसरा बार? हाँ, मेरी, मेरी भेड़ों की रखवाली कर, मेरी भेड़ है वो।
जगत में धरती पर जहां पर भी कलीसिया बनाकर आराधना कर रहे हैं, वो कलीसिया में रहने वाले सभी आत्मा है, वो यीशु मसीह का, मेरा नहीं है। आज बोलते हैं कि मेरा आत्मा है, और कुछ लोग बोलते हैं मेरा आत्मा है, कुछ लोग बोलते हैं सीएनआई का आत्मा है, कुछ लोग बोलते हैं पेंटेकोस्टल का आत्मा है। मेरी आत्मा नहीं है, वो काम मुझे दिया गया है, वो काम आपको दिया गया है। यीशु मसीह ने कहा है कि मेरी भेड़ को चरा और मेरे भेड़ों की रखवाला कर। यहां पर धरती पे जो भी यीशु मसीह को विश्वास करते हैं वो सभी लोग यीशु मसीह के भेड़ है, वो सभी लोग यीशु मसीह के मेमने हैं। यीशु मसीह कह रहे हैं कि मेरे भेड़ों की रखवाला कर। आज हर एक एक विश्वासियों को रखवाला करना हमें, हर एक एक विश्वासियों को चराना हमें। यीशु मसीह कहा अगर आप मुझसे प्रेम करते हो तो तुम्हें एक जिम्मेदारी मैं इस संसार में दे रहा हूं। वो क्या है? जैसे यिशै ने दाऊद को अपने भेड़ बकरियों को दिया था चराने के लिए, उसको रखवाला करने के लिए, उसको पालन पोषण करने के लिए, आज भी यीशु मसीह ने कई सारे आत्माओं को हमारे हाथ में दिया है। आज मैं और आप भी क्या करना चाहिए? उन मेमने के अनुसार मेमने भेड़ के जैसे रहने वाले उन आत्माओं के रखवाले, उन आत्माओं को चराने की एक जिम्मेदारी को हम उठाकर जीना चाहिए। अगर यीशु मसीह ने कहा यह जिम्मेदार आपको दिया गया है, इससे अलावा काफी सारे जिम्मेदारी यीशु मसीह ने दिया है। यीशु मसीह ने कहा मेरे मेमने को चरा। यीशु मसीह ने कहा मेरे भेड़ को रखवाली कर। यीशु मसीह ने कहा मेरे भेड़ को चरा, यानी कि जो कलीसिया में आने वाले नए विश्वासी हैं उनको, और जो कलीसिया में परिपक्व हो गया है उन दोनों को हमें रक्षा करना है, उनको रखवाली करना है, उनको परमेश्वर के मार्ग में परमेश्वर के वचन के अनुसार चराना चाहिए। ऐसे यीशु मसीह ने जीवन में कई सारे जिम्मेदारी आपको दिया है। साथ साथ इस संसार में भी आपको कई सारे जिम्मेदारी है। उन जिम्मेदारी में आपको क्या करना पड़ेगा? हाँ, बहुत ही प्रयास करके आपको जिम्मेदारियों को प्रयास से करने वाले एक व्यक्ति होना चाहिए। दाऊद ने किया। दाऊद ने साउल से कहा, साउल राजा, जब मेरे पिताजी का ऐसे परिस्थिति, उनके भेड़ बकरी को चराता था, उस वक्त में मैं मेरे भेड़ बकरियों से, मेरे पिताजी के भेड़ बकरियों से कोई भी एक भेड़ को भी, एक बकरी को भी नुकसान नहीं पहुंचाता था। उसके लिए मैंने जान देकर क्या कर दिया, उन्हें बचाता था। जान देकर उनसे उन्हें मैं बचा कर मेरे पिताजी के भेड़ बकरियों को मैं चराता था। आज उन लोगों के जैसे, उन लोगों के जैसे, दाऊद के जैसे हमारे जीवन में भी जिम्मेदारियों को सही रीति से निभाने वाले, जिम्मेदारियों को सही रीति से करने वाले एक व्यक्ति को जीवन बिताना बहुत ही बहुत ही आवश्यकता है। तो दाऊद के जीवन में तीसरा विषय को हम लोग ध्यान करने वाले हैं। दाऊद बाहरी चीज से, यानी कि लोगों के नज़र में एक अच्छा गवाही को, गवाही के साथ जीवन जीने वाले एक व्यक्ति था। अपने जीवन में अच्छा गवाही को बना, बचा के रखा था। लोग दाऊद को देखकर बहुत अच्छे शब्दों से दाऊद को प्रशंसा करते थे। एक ऐसा जीवन दाऊद का था। अगर आप लोग पहला सामुएल का सोलहवां अध्याय अठारह पद में जाके पढ़ते हैं, वहां पर Saul जो है, Saul के जीवन में जब शैतान की आत्मा आता था तो उस आत्मा, शैतान के आत्मा से निकालने के लिए वहाँ के लोग Saul को सलाह देते हैं। तो राजा ऐसे है, आपके अंदर की दुष्टात्मा भगाने के लिए हमारे लोगों में से कोई अगर वीणा बजाने वाले हैं, ऐसे व्यक्ति को लेके आएंगे तो उसके द्वारा शायद आपको दुष्टात्मा भाग जाता है और आपको पवित्र परमेश्वर के आत्मा आ जाता है। तो Saul ने कहता है ठीक है, आप लोग एक व्यक्ति को ढूंढो। तो उस वक्त में Saul के स्थान में रहने वाले एक व्यक्ति दाऊद के विषय में Saul के बार Saul के पास एक बात को कहते हैं, वही चीज़ वहां पर लिखा गया है। तब एक जवान ने उत्तर दे के कहा, सुन, मैंने बेतलेहम यिशै का एक पुत्र को देखा जो वीणा बजाना जानता है और वह वीर योद्धा और बात करने में बुद्धिमान और रूपवान भी है, यहोवा उसके साथ है। देखिएगा, दाऊद के जीवन लोगों के सामने, लोगों के मध्य में किस रीति से रहा। लोग यानी कि Saul के सैनिकों में एक व्यक्ति Saul के पास दाऊद के बारे में प्रशंसा कर रहे हैं कि दाऊद के जीवन कितना अच्छा है, दाऊद वो किस रीति से जीवन बिताता है, दाऊद का खूबसूरत के बारे में, दाऊद के वीरता के बारे में, दाऊद के बुद्धि के बारे में। सच में दाऊद एक वीर था, दाऊद एक खूबसूरत व्यक्ति था, दाऊद एक बुद्धिमान एक व्यक्ति था और दाऊद के साथ परमेश्वर रहते थे। कारण क्या है पता है? दाऊद ने अपने जीवन में अनुभव के द्वारा कुछ बातों को ऐसे बताता है। भजन संहिता का बीसवां अध्याय सातवां पद में वहां पर जाके पढ़ते हैं तो दाऊद बताता है कि किसी को रथों को और किसी को घोड़ों का भरोसा है, लेकिन हम, लिखा है कि परंतु हम तो अपने परमेश्वर यहोवा का नाम लेंगे। दाऊद का वीरता परमेश्वर के नाम पर था। गोलियत के साथ जब लड़ने के लिए गया था परमेश्वर के नाम को लेकर। इसलिए अगर किसी के साथ लड़ना है, किसी के पास युद्ध प्राप्त करना चाहिए, कोई भी विपत्ति, कोई भी समस्याएं उसके जीवन में जब भी आता था, उसके भरोसा केवल और केवल सारा सृष्टिकर्ता परमेश्वर यहोवा का नाम के ऊपर था। आज वही परमेश्वर ने यीशु के नाम हमारे जीवन में दिया है, इसलिए हमारा वीरता भी यीशु के नाम से रहना चाहिए। लोग कहीं पर भी वो हिम्मत से रहें, लोग कहीं पर भी किसी के ऊपर भरोसा करें, लेकिन हमारा जीवन यीशु मसीह पर विश्वास होना बहुत ज़रूरत है। दाऊद बताता है कि भजन संहिता का चौदह अध्याय दूसरा पद में और भजन संहिता के एक सौ उन्नीसवां अध्याय अंठानबे में बताते हैं कि तेरे व्यवस्था के वजह से, तेरे विधियों की वजह से मेरे शिक्षक शिक्षकों से भी अधिक बुद्धिमान मैं हूं। दाऊद बताता है, यानी कि परमेश्वर के वचन के द्वारा दाऊद बुद्धिमान हो गया था। दाऊद का बुद्धि परमेश्वर के वचन के द्वारा मिला था, उसको ध्यान करने से मिला था, उसको मनन करने से मिला था, उसको जीवन में लागू करने से मिला था।
अगर तुम्हारे जीवन में दाऊद के जैसे अगर बुद्धिमान होना चाहते हैं, परमेश्वर के वचन को, परमेश्वर की व्यवस्था को पढ़िए, परमेश्वर की इस चेतावनी का आप बार बार जब ध्यान करते हैं, दाऊद के जैसे आप भी क्या हो जाएंगे, एक बुद्धिमान व्यक्ति होकर जीवन बिताने के लिए आ, संभव है। और अपने खूबसूरत के बारे में दाऊद कभी भी बाहर की खूबसूरत के बारे में नहीं सोचा था। बाइबल बताता है कि दाऊद का पुत्र सुलेमान ने बताता है खूबसूरत के विषय में। एक व्यक्ति अगर खूबसूरत दिखना है, एक व्यक्ति का खूबसूरत कहाँ से आता है? बुद्धि से। यानी कि एक व्यक्ति के अंदर अगर बुद्धि रहेगा, वो बुद्धि ही मनुष्यों के चेहरे को प्रकाशित में लाता है करके सालोमन ने अपने सभोपदेशक का आठवां अध्याय पहला वचन में बताता है। सच में प्रियो, आज बहुत सारे लोग बाहरी खूबसूरत को बनाने के लिए कोशिश करते हैं। मैं बाहर से कितना खूबसूरत बनूं, उसके लिए कितना महंगी महंगी प्रोडक्ट को खरीदते हैं, आज चेहरे में लगाते हैं, कितने चीज खरीदते हैं, ब्यूटी पार्लर जाते हैं अपने चेहरा खूबसूरत करने के लिए, अपने बाल खूबसूरत करने के लिए, अपने शरीर को खूबसूरत करने के लिए। मनुष्य ने बाहरी चीज को तैयारी में, लेकिन परमेश्वर आपके हृदय के अंदर ही चीज को देखने वाले हैं। आप हृदय के अंदर से कितने खूबसूरत दिख रहे हैं परमेश्वर की नजर में। दाऊद के जीवन में केवल बाहरी चीज का नहीं है, अंदर में वो इतना खूबसूरत था। इसलिए लोगों ने इन सारे चीज को ध्यान करते हुए वो Saul राजा के पास बता रहे कि राजा, वहां पर एक वीणा बजाने वाले एक व्यक्ति है, उस व्यक्ति ने बहुत बुद्धिमान है, बुद्धि से बात करता है, उसके मुंह से अगर बातें निकलता है, बुद्धि का बातें निकलता है। आजकल लोगों के अंदर देखते हैं, पूरा मूर्खता भरा हुआ रहता है बातों में, कुछ भी फायदा नहीं रहता है, सब अनर्थ बातें रहता है, सब झूठ बातें रहता है, सब धोखे के बातें रहता है, सब फुसलाने के बात रहता है, चुगली के बात रहता है। लेकिन दाऊद के अंदर ऐसे बातों को उन सैनिकों ने देखा जो बुद्धि के बात है। दाऊद मुंह खोलेगा, काफी सारे लोगों को बुद्धि के बात मिलता था समझने के लिए। देखो दाऊद का जीवन उन लोगों के सामने कितनी अच्छे से है। लोग बता रहे दाऊद के विषय में बुद्धि से बात करता है और उसके साथ परमेश्वर है। देखो ये ऐसे जीवन बिताने के वजह से ही वो बुद्धि से बात किया और वो बहुत वीर था और उसके साथ उसके जीवन बहुत ही खूबसूरत था, इसलिए परमेश्वर ने उसके साथ रहे। ऐसे जब भी दाऊद के इस गुणों के द्वारा हम लोग हमारे जीवन को लोगों के सामने गवाही के तौर से अगर हम जीवन बिताएंगे, सच में परमेश्वर हमारे साथ रहेंगे। दाऊद के साथ जैसे परमेश्वर थे, आज हमारे साथ भी रहेंगे। यीशु मसीह ने कहे, लोगों के सामने तुम्हारे रोशनी चमके, तुम्हारे ज्योति लोगों के सामने चमके। हम धरती के लिए नमक होकर जीवन बिताना चाहिए। हमारा स्वभाव, हमारा कैरेक्टर, हमारा जो गुण है लोगों के सामने एक रोशनी के जैसे क्या होना चाहिए, चमकना बहुत जरूरत है। इसलिए प्रिय परमेश्वर के लोगों, दाऊद के जीवन को देखिएगा, लोग तारीफ कर रहे हैं। क्या आपके जीवन को देखकर, आपके व्यक्तिगत जीवन को देखकर, आपके गवाही को या आपके जीवन को कभी भी किसी और के सामने इस रीति से प्रशंसा किया गया है जैसे दाऊद के प्रशंसा किया गया था?
जब लोग हमारे बारे में जब भी बात करते हैं, वो गुस्सा है, वो नाराज करने वाला है, ये आ, ऐसे कई सारे आ, ये चुगली करने वाला है, पाप करने वाला है, ये ऐसे कई सारे बातों को लेकर आज कई सारे लोगों के बारे में बात करते हैं। लेकिन हमारे जीवन ऐसा नहीं रहना चाहिए। दाऊद के द्वारा आज हमें ये सीखना आवश्यकता है कि दाऊद अपने जीवन में, अपने जीवन में गवाही के द्वारा बाहरी चीज़, बाहरी चीज़, अपने ज़िंदगी के बाहरी चीज़ भी लोगों के नज़र में गवाही रहा। चौथा चीज दाऊद के जीवन में एक और बहुत बेहतरीन चीज है, दाऊद एक विश्वास योग्य व्यक्ति होकर जीवन बिताया अपने समय में। सच में एक विश्वास योग्य एक व्यक्ति होकर जीवन बिताता है। जब Saul ने दाऊद को मारने के लिए काफी मेहनत करता है, मैंने पिछले बार बताया था, दाऊद को मारने के लिए 10 से लेकर 11-12 बार उसको कोशिश किया गया, लेकिन वहां से परमेश्वर ने उसे छुड़ाए। यहां पर एक समय में दाऊद को मारने के लिए Saul ने निकल पड़ता है, तो एक याजक मिलता है। उस याजक के पास Saul आके आ, मुलाकात होता है अहीमेलेक करके। वहां पर आके बोलता है कि दाऊद आपके पास आया था, आपने हमको क्यों नहीं बताया? उस वक्त में याजक अहीमेलेक ने Saul राजा के पास दाऊद के विषय में क्या बताते हैं पता आपको? आप मेरे साथ पहला सामुएल का 22वां अध्याय 14 वचन जाके पढ़ते हैं तो अहीमेलेक ने राजा को उत्तर देकर कहा, तेरे समस्त कर्मचारियों में दाऊद के तुल्य विश्वास योग्य कौन है? एक याजक राजा को समझा रहे कि राजा, तू दाऊद को मारने के लिए कोशिश कर रहे हो, दाऊद को खत्म करने के लिए कोशिश कर रहे हैं, दाऊद के विषय में आप गलत विचार कर रहे हैं। आपको पता है तुम्हारे सारे कर्मचारियों के मध्य में दाऊद के जैसे तुल्य, दाऊद के तुल्य कौन ऐसे व्यक्ति है जो तेरे साथ विश्वास योग्य जीवन बिताया है? सच में दाऊद ने अपने पिताजी के काम में विश्वास योग्य रहा। दाऊद ने Saul के साथ विश्वास योग्य रहा। दाऊद ने परमेश्वर के कामों में विश्वास योग्य रहा। उसको जो जिम्मेदारी मिला था वो जिम्मेदारी में विश्वास से काम किया। विश्वास योग्य होकर जीवन बिताए बिना किसी को धोखा देने के लिए वो कभी भी नहीं सोचा था। परमेश्वर को धोखा देने के लिए नहीं सोचा था, Saul को धोखा देने के विषय में नहीं सोचा था, या अपने बाप के लिए धोखा देने के लिए नहीं सोचा था। उसके जीवन में हमेशा जो काम मेरे जीवन में मिला है उस काम में विश्वास योग्य रहना चाहिए। आज जो भी कर, काम परमेश्वर ने आपके हाथ में दिए हैं उसको विश्वास योग्य होकर कीजिएगा। अगर तुम्हारे ऊपर भरोसा करके कोई काम, कोई जिम्मेदारी दिया है, वो जिम्मेदारी को सही रीति से निभाइएगा। आप अगर विश्वास को खो लेते हैं, तुम्हें फिर से विश्वास बना के रखने के लिए बहुत काफी मेहनत करना पड़ता है। इसलिए प्रिय परमेश्वर के लोगों, तुम तुम्हारे जीवन में विश्वास योग्य रहें। यीशु मसीह ने कहे लूका रचित सुसमाचार 16वां अध्याय 10वां पद में, तोड़ा में जब एक व्यक्ति अच्छा रहता है, सच्चा निकलता है, वो बहुत काम में भी वो सच्चा निकलता है। अगर तोड़ा में अगर आप विश्वास योग्य नहीं है, तोड़ा काम में अगर आप लोग सच्चा नहीं निकलते हैं, बहुत सारे काम आपको कौन दे सकते हैं?
तुम्हारे जीवन में अगर आप आगे दौड़ना चाहते हैं, तुम्हारे जीवन में अगर आप ऊंचा स्थान में जाना चाहते हैं, तुम्हारे जीवन में अगर लोग तुमसे अगर भरोसा करना चाहते हैं, तुमको भरोसा बचाने का बहुत जरूरत है प्रियो। कोई भी काम आपको मिला हुआ है, या आप लोग सेवक के काम रीति में सेवा करते होंगे, या आप लोग कलीसिया में एक आ, क्या बोलते हैं एल्डर्स के द्वारा काम कर सेवकाई करते होंगे, या कलीसिया में जवान होकर सेवा करते होंगे, या परिवार में पिताजी का जिम्मेदारी निभाते होंगे, माँ का जिम्मेदारी निभाते होंगे, भाई लोगों की जिम्मेदारी निभाते होंगे, या आप लोग स्टूडेंट की जिम्मेदारी निभाते होंगे, या आप लोग कोई व्यक्ति के नीचे काम करने वाले व्यक्ति होकर जीवन बिताते होंगे, या आप लोग कोई एक संस्था में काम करते होंगे। तुम्हारे ऊपर जो अधिकारी है उस अधिकारी के नीचे आपको विश्वास योग्य होकर जीवन बिताना बहुत आवश्यकता है। तुम्हें विश्वास को बचा के रखना पड़ेगा। दाऊद को देखिएगा, अपने जान को कुर्बान करने के लिए तैयार हो गया अपने पिताजी के भेड़ और बकरियों के कारण। साउल ने मारने के लिए कोशिश किया, फिर भी साउल के विरोध में गद्दारी काम नहीं किया, बल्कि विश्वास योग्य होकर साउल को अपना लाइफ को सरेंडर किया। और वो बच के बच के निकलते रहा, परमेश्वर ने उसको छुड़ाते रहे। कभी भी साउल को मारने के लिए प्लान नहीं किया दाऊद ने। परमेश्वर जिस जिम्मेदारी परमेश्वर ने दिए थे, परमेश्वर की नजर में भी वो विश्वास योग्य निकल गया। एक याजक ने साउल को समझा रहे कि आपको पता है तुम्हारे कर्मचारियों में दाऊद के जैसे कौन ऐसा व्यक्ति है जो विश्वास योग्य काम किया है? विश्वास योग्य कौन है? दाऊद है। क्योंकि दाऊद ने अपने जीवन में ठान के रखे थे, जो काम परमेश्वर के द्वारा हो, मनुष्य के द्वारा हो, ये संसार में हो या परमेश्वर के द्वारा, जो कुछ भी मिला है मैं उसको विश्वास योग्य होकर मैं काम करूंगा, मेरे विश्वास को बचा के रखूंगा। ऐसा आप भी तुम्हारे जीवन में विश्वास योग्य होकर जीवन बिताइए। तुम्हारे माता पिता के सामने आप विश्वास योग्य रहो। माता पिता तुमसे बहुत भरोसा रखे हैं, तुम्हारे पति तुमसे बहुत भरोसा रखे हैं, तुम्हारे पत्नी तुमसे बहुत भरोसा रखे हैं, तुम्हारे अधिकारी तुमसे बहुत भरोसा रखे हैं, तुम्हारे अगुवा तुमसे बहुत भरोसा रखे हैं, बहुत विश्वास रखे तुम्हारे ऊपर। उस विश्वास को नाश ना करें, उस विश्वास को बर्बाद ना करें। आप अपने जीवन में मिला हुआ हर जिम्मेदारी को विश्वास योग्य से उसको निभाने के लिए कोशिश कीजिएगा। क्योंकि अगर परमेश्वर तुम्हारे साथ रहना है, अगर परमेश्वर तुम्हारे ऊंचा स्थान में लेके जाना है, अगर परमेश्वर आपको आगे चलाना है, अगर परमेश्वर हर काम में तुम्हें सफल करना चाहिए, तो सबसे पहले दिए हुए काम में छोटा हो बड़ा हो, कष्ट हो कठिन हो, कुछ भी हो जाए, विश्वास योग्य होकर काम करने के लिए कोशिश कीजिएगा। आप करना ही पड़ेगा उसको। दाऊद के जीवन में पांचवी चीज, दाऊद के जीवन में परमेश्वर के सम्मुख में एक पांचवी चीज उसके जीवन में परमेश्वर में हमेशा मग्न होकर, हमेशा परमेश्वर के अंदर विलीन होकर जीवन बिताता उसने। आप भजन संहिता को जाके एक बार अगर ध्यान करेंगे तो भजन संहिता में हर जगह में दाऊद बताता है कि वचन के बारे में, प्रार्थना के बारे में, परमेश्वर के नाम के बारे में, परमेश्वर के चिंता के बारे में दाऊद बताता है कि भजन संहिता के एक सौ उन्नीसवां अध्याय जाके पढ़िएगा, उसका निन्यानबे बानबे, तिरानवे, उस सबको पढ़िएगा, 93, 99, 92, साम्स 119 का, वहां पे दाऊद बताता है कि परमेश्वर तेरे विधियों की वजह से, तेरे चितौनी की वजह से मेरे शिक्षकों से भी अधिक मैं बुद्धिमान हूं, मैं अधिक समझदार हूं, संसार को अच्छी रीति से जानता हूं, लोगों को अच्छी रीति से जानता हूं, हर चीज को समझने में समझदार जो है मेरे से जितना मेरे अंदर है वो कोई किसी के अंदर नहीं, क्योंकि तेरी चितौनियों पर मेरा ध्यान लगा हुआ है। तेरे चितौनी के कारण मैं बुद्धिमान, बहुत समझदार हो चुका हूं। आज समझदारी का जीवन चाहिए आपको, अगर चाहिए परमेश्वर के वचन के पास आज ही। भक्त दाऊद बताता है कि जो कोई रात और दिन परमेश्वर का व्यवस्था को ध्यान करते रहता है वो धन्य है। दाऊद ने उसको अपने जीवन में लागू करके दिखाकर बता रहा है। दाऊद बताता है कि तेरे चितौनियां, तेरे विधियों ने मुझे जिलाया है और तेरे विधियों के वजह से आज मैं जिंदा हूं, इसलिए मैं तेरे विधि पर या तेरे आज्ञा पर, तेरे वचन पर है कभी भी मन नहीं हटाऊंगा, हमेशा उसी पर मेरा ध्यान लगा रहा होगा करके दाऊद ने परमेश्वर के वचन के बारे में, यानी कि परमेश्वर के आवाज, परमेश्वर के वचन इतना मन लगा रहता था दाऊद को। जब भी समय मिलता था उसी के बारे में, जब भी समय मिलता था बकरी, भेड़ बकरी चराते समय उसने इतना भजन को गीत गाया, परमेश्वर की प्रशंसा की। इसलिए लोगों ने कहा दाऊद के बातों में बुद्धि कहां से मिलता है, क्योंकि बुद्धि के बात बाइबल में है। इस बाइबल के वचनों को दाऊद कहने से लोग पहचान लिए। दाऊद बताया मैं परमेश्वर के वचन मधु से मीठा है, परमेश्वर का वचन सोने से भी बढ़कर है, परमेश्वर का वचन आ हजारों मोहरों से भी उत्तम है, क्योंकि उसने वचन का अनुभव करके बता रहा है। क्योंकि परमेश्वर के वचन, परमेश्वर के आवाज दाऊद के जीवन को पूरा जिंदगी को डुबा दिया, परमेश्वर के बातों में डुबा दिया। इसलिए दाऊद के जीवन में परमेश्वर ने कहा मेरे मन के अनुसार रहने वाले एक व्यक्ति दाऊद है। दाऊद के हृदय को परमेश्वर जान रहे, परमेश्वर के साथ बात करने में विलीन रहता था। इतनी बड़ी राजा, हमेशा बिजी रहने वाला एक व्यक्ति। बाइबल बताता है कि भजन संहिता के 119 का 164वां वचन जाके पढ़िएगा, परमेश्वर के धर्म में के कारण दिन में 7 बार परमेश्वर का वो स्तुति करता था। 7 बार, केवल परमेश्वर को स्तुति करने के लिए, परमेश्वर को महिमा करने के लिए, परमेश्वर को धन्य कहने के लिए, परमेश्वर के सामने बैठने के लिए, परमेश्वर के साथ बातचीत करने के लिए, परमेश्वर के सम्मुख में बैठकर है जिंदगी भर वही एक वरदान दाऊद ने मांगता था। देखो परमेश्वर के साथ बात करने में कितना मन लगा था। दिन में 7 बार बिजी पर्सन, राजा उसने लाखों लोगों के ऊपर। लेकिन हमारा जीवन में कितना समय रहते हुए भी हम परमेश्वर के सामने नहीं बैठना चाहते हैं। हम मोबाइल में समय देते हैं, मूवी में समय देते हैं, व्हाट्सएप में समय देते हैं, फेसबुक में समय देते हैं, दोस्तों के साथ समय देते हैं, सोने के लिए समय देते हैं, गेम्स के लिए समय देते हैं, संसार के पढ़ाई के लिए समय देते हैं, खाने के लिए समय देते हैं, खाना बनाने के लिए समय देते हैं। आजकल अपने अपने पब्लिसिटी करने के लिए, कुछ भी करने के लिए लोग हर काम के लिए समय देते हैं, लेकिन शॉपिंग के लिए समय देते हैं, लेकिन परमेश्वर के लिए समय देने वाला आज बहुत कमी है।
आप बहुत बड़ा गलत कर रहे हो। तुम्हारे जीवन में परमेश्वर ने अपने साथ संपर्क बनाने के लिए, अपने साथ समय बिताने के लिए परमेश्वर ने आपको बनाया था। आदन के वाटिका में परमेश्वर ने बनाने से पहले ही परमेश्वर ने एक सबसे बड़ी योजना था कि मेरे लिए पुत्र रहें, मेरे लिए बच्चे रहें, वो बच्चा हमेशा परमेश्वर के सम्मुख में रहें। आज भी परमेश्वर वही अपेक्षा कर रहे हैं। आज आप परमेश्वर के सम्मुख में जाएं, आप परमेश्वर के सम्मुख में बैठिएगा और परमेश्वर के नाम के लिए हमेशा, नाम हमेशा ऊंचा रहना है, उसी में विलीन रहता था। क्या काम करोगे तो परमेश्वर का नाम हमेशा विलीन रहता है, परमेश्वर का नाम महिमा होता है। क्या काम करने से परमेश्वर का नाम स्तुति के योग्य होता है। इसलिए देखिएगा, परमेश्वर का नाम को बदनाम करने वाले गोलियत के साथ अपने जान को कुर्बान करने के लिए भी तैयार हो गया। छोटा सा बालक, देखिए छोटा सा बालक दाऊद ने गोलियत के साथ लड़ने के लिए चला गया। क्यों का पता है? गोलियत ने परमेश्वर के नाम को, इज़राइल परमेश्वर यहोवा के नाम को बदनाम कर रहा था, अपमान कर रहा था। परमेश्वर के लोगों को भी अपमान करने की वजह से वो दाऊद को सह नहीं पाया। परमेश्वर के नाम को कभी भी कोई भी अगर बदनाम करते हैं, उसको अपमान करते हैं, तो उसको विरोध में लड़कर परमेश्वर के नाम को हमेशा महिमा करता था। आज मैं और आप परमेश्वर के नाम को महिमा करने के लिए कौन सा कदम को उठा लिए हैं? क्या सुसमाचार का कदम उठा लिए हैं, या सुसमाचार को करने वाले लोगों को सपोर्ट करने में उठा लिए हैं, या हम लोग कोई प्रार्थना सभा होता है उसमें बैठकर परमेश्वर के वचन को सुनकर उसके अनुसार जीने के कदम को उठा लिए हैं, या हमारे बाल बच्चों को परमेश्वर के वचन पर चलाने के कदम में उठा लिए हैं, या हमारे पत्नी को हम परमेश्वर के ज्ञान को सिखाकर उसे बुद्धिमान स्त्री बनाने के कदम में उठा लिए हैं, या आपके पति को परमेश्वर के सुसमाचार या अपने गवाही के द्वारा परमेश्वर के पास लाकर जीवित परमेश्वर के नाम को बताकर परमेश्वर के नाम को हमेशा ऊंचा करने के लिए आप लोग कौन सा कदम उठा लिए हैं? घर पे बैठे बैठे नहीं है। एक दिन मैंने एक परिवार में प्रार्थना करने के लिए गए थे, उन्होंने बता दिए मैं परमेश्वर के लिए कुर्बान कर दी हूं, लेकिन घर पे रहते ना प्रार्थना करते ना बाइबल पढ़ते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे सोच में हैं, मैं परमेश्वर के लिए कुर्बान, परमेश्वर की कुर्बान के मतलब क्या होता है? परमेश्वर के काम में लगे रहना चाहिए, परमेश्वर के नाम हमेशा ऊंचा करने के सोच में लगे रहना चाहिए। दाऊद ने वो सोच को अपने जीवन में आ, क्या क्रिया में दिखा के दे दिया उसने। दाऊद परमेश्वर का नाम बदनाम होने नहीं दिया परमेश्वर, क्योंकि उसमें विलीन था परमेश्वर में वो। और चौथा, दाऊद ने वहां पर हमेशा विलीन रहता था, परमेश्वर के बारे में हमेशा हमेशा चिंता करने वाला। क्या करना है परमेश्वर के लिए अभी मैं क्या करूं, क्या करूं मैं परमेश्वर के लिए? परमेश्वर के भक्त नातान के पास जाकर दाऊद बता रहा है कि पहला इतिहास का सत्रह अध्याय पहला वचन जाके पढ़िएगा। दाऊद ने नातान के पास जाकर बोल रहे कि नातान देखो, मैं तो देवदार के बने हुए घर में रहता हूं, लेकिन परमेश्वर के जो तंबूक, परमेश्वर का जो मिलाप वाला तंबूक है वो तंबू में, यानी कि, अ, कपड़ा से जो घर बना, टेंट बनाते, उस तंबू में परमेश्वर के उस मिलाप वाला तंबू है। मैं कैसे चैन से रह सकता हूं? देखो परमेश्वर के लिए, उसके लिए एक मंदिर बनाना है मुझे, वो मिलाप वाला तंबू के लिए एक, अ, मंदिर बनाना है मुझे। परमेश्वर के बारे में सोच रहा है, परमेश्वर के संदूक के बारे में सोच रहा है, परमेश्वर के बारे में हमेशा सोचने वाले, चिंता करने वाले एक व्यक्ति था। आज हमारे जीवन में हम लोग हमारे बच्चे के बारे में चिंता है, हमारे भविष्य के बारे में चिंता है, कल क्या खाना है, कल क्या पीना है, कल कहाँ जाना है, कौन सा बिजनेस करना है, कहाँ से पैसे इनकम करना चाहिए, हर चीज़ में क्या पढ़ना चाहिए, कौन सा नौकरी में अप्लाई करना चाहिए, हर चीज़ का चिंता रहता है। लेकिन कोई किसी को परमेश्वर का चिंता है कि मैं परमेश्वर के लिए क्या करूं, परमेश्वर के नाम के लिए क्या करूं। इस संसार में आप लोग जितने भी चिंता में डूबकर चिं-, कितने भी प्रयास करते हो, वो सारा काम व्यर्थ हो जाएगा, थोड़ी देर में नाश हो जाएगा। वो जैसे आप मर जाओगे, आपका सारा प्रयास इस संसार में किया है सब व्यर्थ हो जाता है। इसलिए जब तक आप जिंदा रहते हैं, अभी इसी वक्त आपके लिए है परमेश्वर के लिए सोचना, परमेश्वर के लिए दौड़ना, परमेश्वर के लिए करना, परमेश्वर के लिए जीना, परमेश्वर के लिए मरना। जीना तो मसीह के लिए, मरना मेरे लिए लाभ है करके पौलुस ने कहा। आज भी परमेश्वर ऐसे लोगों को ढूंढना चाहते हैं जैसे दाऊद ने अपने जीवन में अधिकतर हिस्सा परमेश्वर के अंदर विलीन था, परमेश्वर के अंदर डूब गया था। परमेश्वर के अंदर मुझे लगता है कि ठहर रहा था वो, परमेश्वर के नाम, परमेश्वर के वचन, परमेश्वर के प्रार्थना, परमेश्वर के क्या करूं काम परमेश्वर के लिए। इतनी अच्छी एक व्यक्ति, इसलिए परमेश्वर दाऊद को बहुत पसंद किए। दाऊद के जीवन में छठवीं विषय, दाऊद के जीवन में छठवीं विषय यह था, दाऊद ने अपने किए हुए पाप को, किए हुए गलती को तुरंत मान ले रहा था। वो मानता था उसने, मैंने गलती की है, मैंने पाप किया हूं। आज के लोगों के जैसे घमंड से जीना नहीं चाहता था उसने। पाप पता है मैंने गलत किया हूं, लेकिन फिर भी मैं सुधारना नहीं चाहता हूं। मुझे पता है मैंने गलत किया हूं, फिर भी मैं बदलने के लिए कोशिश नहीं करता हूं। मेरे पापों को मैं रियलाइज नहीं करना चाहता हूं। आपने अपने पापों को रियलाइज नहीं करना चाहते हैं। लेकिन दाऊद ऐसे नहीं था। जो पाप किया, जब उसको पता चला मैंने पाप किया हूं, जब उसको पता चला मैंने गुनाह किया हूं, तुरंत उसके लिए जाकर पछताता था उसने। आप अगर मेरे साथ पहला स-, दूसरा सामुएल का ग्यारहवां अध्याय सत्ताईसवां अध्याय जाकर पढ़िएगा, परमेश्वर के वचन ऐसे कहता है कि दाऊद ने एक काम वहां पर करता है, इसलिए परंतु उसका काम, उस काम से जो दाऊद ने किया था यहोवा क्रोधित हुआ। यहां पर एक उरिया करके दाऊद के सैन्य में, सेना में काम करने वाले एक सेवक था, एक सेना, आ, एक क्या बोलते हैं उसको, हम्म, एक सोल्जर था उरिया करके। एक दिन सब लोग युद्ध करने के लिए गए थे इज़राइल के लोग। दाऊद ने अपने घर के ऊपर, छत के ऊपर घूम रहा था, तो उरिया नाम का एक सैनिक का पत्नी थोड़ा दूर में नहा रही थी। जब दाऊद ने उस स्त्री को देखा, अपने आंखों से देखने के बाद मोहित हो गया और उस औरत को अपने घर पे लाकर उसके साथ गलत काम करता है, संबंध रखता है। उसके बाद वो, आ, उरिया के पत्नी बत्सीबा गर्भवती हो जाती है। ये जैसे दाऊद को पता चला कि वो गर्भवती हो गई अपने वजह से, तो इसलिए युद्ध करने के लिए गए हुए उस सैनिक को बुलाई, उरिया को बुलाकर बहुत कोशिश करता है कि ये सारा चीज उरिया के ऊपर डाल दे करके, लेकिन नहीं होता है। उरिया दाऊद के सामने विश्वास योग्य रहता है, इतनी अच्छी सेवक था उसने। साउल ने, दाऊद ने कहा उरिया को, जाओ तुम्हारे घर पे, आ, पत्नी अकेले, तुम जाओ वहां पर रह जाओ। उरिया बताता है, नहीं प्रभु, इज़राइल के लोग रणभूमि में युद्ध करने के लिए गए हैं, क्या मैं मेरे पत्नी के साथ, अ, सुख विलास में रहूं? नहीं, मैं नहीं रहूंगा। जब तक वो लौट के नहीं आएंगे तब तक मैं ऐसे ही रहूंगा, मैं घर नहीं जाऊंगा करके। इतनी अच्छी सोच उरिया का था। ऐसे उरिया के पत्नी के साथ गलत व्यवहार किया। आखिरी में दाऊद ने उरिया को, बत्सीबा के पति उरिया को क्या करते हैं, मार डालते हैं, मरवा डालते हैं। युद्ध में सेनापति को एक चित, अ, प-, पत्र लिखवा कर भेजते हैं उरिया के हाथ में ही। जब युद्ध होता है तो यूरिया को, उरिया को सामने रखिएगा और उरिया मर जाए। तो मरने के बाद दाऊद ने बत्सीबा को अपने घर लाकर पत्नी बना लेता है। तो उसके बाद परमेश्वर का भक्त नातान आकर बताता है किसको, दाऊद को। क्या कहता पता है, यहोवा के विरुद्ध पाप किया है दाऊद, तुम यहोवा के विरुद्ध तुम पाप किया हो, गुनाह किया हो, तुम ऐसा नहीं करना था। किसी दूसरे के पत्नी को आप उसके साथ ऐसे गलत व्यवहार किया है। काफी सारे उदाहरण के साथ नातान नबी ने दाऊद को बताते ही दाऊद ने क्या किया पता है, नातान के पास जाकर निवेदन किया। नातान, नातान ने, अ, दाऊद से कहा, यहोवा ने तेरे पाप को दूर कर दिए हैं। नातान, अ, जैसे, अम, उस वचन को पढ़ेंगे, दूसरा सामुएल का बारहवां अध्याय तेरह वचन। तब दाऊद ने नातान से कहा, मैंने यहोवा के विरुद्ध पाप किया हूं, मैंने यहोवा के विरुद्ध पाप किया है। नातान ने दाऊद से कहा, यहोवा ने तेरे पाप को दूर कर दिया है। जब उसने गलत किया, पता चला नातान के द्वारा, तो तुरंत नातान के पास जाकर बोलने लगे, मैंने बहुत बड़ा गलत किया हूं, मैं गुनाह किया हूं। उसके अंदर पछतावा, उसके अंदर पछताना, पाप को अंगीकार करना, पाप को फिर से उस पाप नहीं करना जीवन में, हृदय को परमेश्वर ने जान लिया। इसलिए परमेश्वर ने नातान के द्वारा यह कहे कि तेरे पाप क्षमा हो चुके, क्योंकि एक व्यक्ति को जब अपने अंगीकार हो जाता है पाप को, वो पाप के लिए पछताता है कि मैं गलत किया, मैं पाप किया हूं, फिर से उसको नहीं करूंगा। आप कितने भी बड़ा पाप करें, कितने भी बड़ा गुनाह करें, परमेश्वर उसे क्या करेंगे, माफ करेंगे। किए हुए पापों को अंगीकार करना, अंगीकार करके पछताना, पछता कर क्षमा मांगना परमेश्वर के पास, क्षमा मांग कर उस पाप को छोड़ देना चाहिए। बिना क्षमा मांगकर फिर से करेंगे, फिर से, आ, माफी मांगेंगे, ये गलत नहीं, ये गलत होता है। दाऊद ने ऐसा नहीं था, अपने किए हुए गलती को अंगीकार कर लिया। आज हमारे जीवन में किए हुए गलती को अंगीकार करना है। दाऊद के जीवन में दूसरा ही गलती करता है, सेंसस करना यानी कि जनगणना करना, अपने देश में इज़राइल के लोग कितने बचे हुए हैं वो अपना बैकग्राउंड के लोगों को जानना चाहता था, लेकिन परमेश्वर के पसंद नहीं था। फिर भी कुछ याजकों ने, कुछ मंत्रियों ने कहने के बावजूद भी दाऊद ने इज़राइल लोगों का जनगणना करवाता है, जवानों का जनगणना करवाता है, तो परमेश्वर को पसंद नहीं था। ये काम भी परमेश्वर की नज़र में दाऊद ने किया वह गलत था। इसलिए देखिएगा पहला इतिहास का इक्कीसवां अध्याय सात से लेकर आठवां पद तक अगर आप जाके पढ़ेंगे तो, और यह बात परमेश्वर को बुरी लगी, इसलिए उसने इज़राइल को मारा। लगभग सत्तर हजार लोगों को परमेश्वर ने वहां पर मार डाला दाऊद के कारण। दाऊद ने जनगणना करने के वजह से परमेश्वर के आ, आ, लोगों के बात को ना सुनते हुए जनगणना करने के वजह से परमेश्वर ने दाऊद के ऊपर गुस्सा होकर तीन चांस देते हैं। उनमें से एक चांस, एक शिक्षा यह था कि इज़राइल लोगों को मारना। दाऊद की गलती से दाऊद के सैन्य में रहने वाले सत्तर हजार लोग मरना पड़ा। इसलिए प्रिय मैं बता रहा हूं, मनुष्यों को कभी भी परमेश्वर के सामने अंदाजा नहीं करना चाहिए, शक नहीं करना चाहिए। दाऊद ने वो गलत किया। दाऊद ने वो गलत करने की वजह से, परमेश्वर के ऊपर शक करने की वजह से, परमेश्वर काम पीछे होते रहता है, उसके बारे में कभी टेंशन नहीं लेना है कि कितना है, कितना किया है, क्या होने वाला है, कभी भी ना हम लोग नहीं सोचना चाहिए। लेकिन दाऊद ने शक करके ये काम करने की वजह से दाऊद के सामने परमेश्वर ने क्या कर दिया, उसको सबक सिखाया। तब ये काम उसको पसंद नहीं हुआ। परमेश्वर बता रहा है कि और दाऊद ने परमेश्वर से कहा, यह काम जो मैंने किया है वह महापाप है, परंतु अब अपने दास का अधर्म दूर कर दे। परमेश्वर के पास जाके बोलने लगे, प्रभु मेरा अधर्म को दूर कर देना, मेरे पाप को क्षमा कर देना। परमेश्वर ने उसका क्षमा, पाप को क्या कर दिए हैं, क्षमा कर डालें। आप जाकर भजन संहिता का इक्यावन को जाके पढ़िएगा, दाऊद ने अपने पापों को किस रीति से अंगीकार करता है। दाऊद ने जीवन में किए हुए पापों का अंगीकार करने वाला था, क्षमा मांगने वाला था। सातवां चीज दाऊद के जीवन में दूसरा एक गलत, दाऊद अपने जीवन में अपने बच्चों को परिपालन करने में या बच्चों को अच्छे रास्ते में चलाने में असमर्थ हो गया था। अब दाऊद के बेटा अम्नोन को ले लीजिएगा, दूसरा इतिहास तेरहवां अध्याय पहला वचन में वो एक गलत कदम उठाता है, यानी कि अपने भाई अबशालोम, उसका एक बहन रहती है, उसके साथ व्यवहार, गंदे व्यवहार करके अपने जीवन में गलत करता है। और अबशालोम जाकर उस व्यक्ति को मार डालता है। अबशालोम यानी कि दाऊद का एक दूसरा बेटा अम्नोन को जाके मारने के बाद दाऊद ने शायद अबशालोम के ऊपर गुस्सा हो जाते हैं, क्योंकि जो पाप किया है, जो गलत किया है, परिवार में ऐसे घिनौना काम किया है, उसको अबशालोम ने मार डालने की वजह से दाऊद ने उसके अबशालोम के ऊपर गुस्सा हो जाता है, अम्नोन के ऊपर कभी गुस्सा नहीं हुआ थे। तो अबशालोम पिताजी को जैसे पता चला उसने घर छोड़ के भाग गया। कुछ दिन के बाद आ, योआब, जो दाऊद का सेनापति योआब के द्वारा बातचीत होने के बाद अबशालोम फिर अपने पिताजी के पास आ जाते हैं। वहाँ पर आने के बाद अबशालोम यानी कि दाऊद का बेटा खुद पिताजी को विरुद्ध जीवन बिताता है, पिताजी को मार डालने के लिए कोशिश करता है, पिताजी का राजगद्दी में बैठने के लिए कोशिश किया उसने। लेकिन वहाँ पर भी कितने भी ऐसे आप अपने बेटे लोग कितने भी गलत कर रहे हैं, दाऊद ने कुछ भी नहीं बोलता था उनको। जब युद्ध करने के लिए चल पड़े, यानी कि अबशालोम के सैन्य के साथ दाऊद के सेनापति लोग युद्ध करने के लिए चल पड़े, दाऊद के सेनापति को दाऊद ने कहा कर भेज रहे हैं कि दूसरा इतिहास, दूसरा सामुएल का अठारहवां अध्याय पांचवें वचन में उन लोगों को बता रहे हैं, यानी कि योआब को बता रहे, अपने सेनापति योआब को, अबीशै को और इत्तै को आज्ञा दे रहे दाऊद ने, मेरे निमित्त, मेरे निमित्त, मेरे निमित्त उस जवान अर्थात अबशालोम से कोमलता करना, अबशालोम को कोई हानि ना करना है, उसके साथ कोमलता, मेरे लिए गलत किया है, पिताजी के विरुद्ध गलत किया है, पिताजी के उपपत्नियों के साथ अव्यवहार करके उनके साथ भी घिनौना किया है। ऐसे एक बेटा गलत रास्ता में है, ऐसे एक बेटा पाप के रास्ता में है, ऐसे एक बेटा घिनौना काम कर रहा है, अभी फिर भी उसको बचाना है और उसको कोई प्रकार का शिक्षा नहीं देना है, उसको मदद कीजिएगा, मेरे कारण उसके ऊपर क्या करना है, कोमलता दिखा, उसके ऊपर प्रेम दिखाना करके भक्त दाऊद ने अपने सेनापति योआब को कहकर भेज रहे हैं। देखो, बेटा गलत किया, उसको समझाइए, डांट के समझाइए, बोल के समझा, नहीं बता रहा है। जब अबशालोम मर जाता युद्ध में, उसके लिए तो इतना बड़ा रोता है दाऊद ने, अयो अबशालोम मेरा बेटा, अबशालोम मेरा बेटा। देखो, गलत करता बेटा, लेकिन गलत के लिए उसको समझाना या गलत का शिक्षा, आज भी समस्या यही है। कई सारे परिवार में देखिएगा, बेटा कुछ भी गलत करते रहता है, लेकिन घर के माता पिता ने अपने बेटा को कुछ डांटना नहीं चाहते हैं, कुछ बोलना नहीं चाहते हैं, कुछ समझाना नहीं चाहते हैं। बेटा जो कुछ भी करे घर पे, चाहे उनके जवान बेटा कुछ भी करे परिवार में, वो उनके लिए बहुत अच्छा रहता है। बेटा अगर कल लोग सिगरेट पकड़ लेगा से हाथ में, कुछ माता पिता ऐसे भी है बहुत खुश होने वाले, हंसने वाले हैं। बेटा अगर दारू पी के आता है, बेटा बाप के साथ दारू पीता है बैठ के, लेकिन बाप ने बेटा को दारू डाल के देता है बिना बेटा को नहीं समझ, समझाता है कि बेटा तुम गलत कर रहे हो। ऐसे कितने परिवार है आपके समाज में, आपके घर के अगल बगल में कितने परिवार हैं। देखो आप लोग, ऐसे ही एक परिवार आज भी समाज में तैयार हो चुका है। अगर आप अपने बेटा को सही रास्ते में अभी नहीं चलाओगे तो कल होकर तुम्हारे गला के ऊपर बैठ जाएगा वो, तुम्हारे इज्जत को समाज में लूट लेगा, तुम्हारी इज्जत को बदनाम कर देगा उसने। इसलिए जब तुम्हारे घर पे कोई भी गलत करते हैं उनको समझाइएगा, उसको सुधारिएगा। अम्नोन ने गलत किया लेकिन उसके लिए टेंशन नहीं लिया, अबशालोम ने गलत किया उसके लिए भी पिताजी दाऊद ने टेंशन नहीं लिया।
तीसरा बेटा दाऊद का, जब दाऊद बूढ़ा हो गया था तो तीसरा बेटा अदोनी करके उसने क्या करता है, बिना बाप से बताए, बिना बाप से पूछे ही ये खुद राजगद्दी में बैठकर सब लोगों से इकट्ठा कर लिया, सब लोगों को इकट्ठा कर लिया। अब मैं राजा बनने वाला, मेरे बाप तो अभी उम्र हो गया, मैं राजा बनने वाला हूं। बाप के विरोध में राजगद्दी को बैठा लिया। देखो, बाप रहते हुए बाप के जगह में बेटा बन गया, राजा होकर के खुद बोलने लगा। फिर भी उस घटना आप जाके पढ़िएगा, पहले राजाओं का पहला देखो, फिर भी पिताजी ने कुछ भी नहीं कहा उसको, कुछ भी नहीं कहा। बाइबल बताते हैं कि पहला राजाओं का पहला अध्याय छठा वचन में, उसके पिता ने तो जन्म से लेकर उसे कभी यह कहकर उदास ना किया था कि तूने ऐसा क्यों किया। दाऊद के बेटा अदोनी कुछ भी करे, जन्म से लेकर इस उम्र तक बेटा को बाप ने कुछ भी नहीं कहा था। बेटा तुम ऐसे क्यों करते हो, तुम कहाँ जाते हो, क्या कर रहे हो, कुछ भी नहीं कहा था। जैसे आज के माता पिता लोग भी हैं, बेटा कहाँ पर भी जाते हैं उनको आज़ाद छोड़ देते हैं। बेटा कुछ भी करे घर पे, बेटी कुछ भी करे, कैसे भी कपड़ा पहने बेटी, कोई फर्क नहीं पड़ता आज मा, माता पिता के लिए। आज जवानी लोग हाँ आधा नंगे कपड़ा पहनकर बाहर घूमते हैं, माता पिता कुछ भी नहीं बोलते उन लोगों को। बेटा बेटी पूरा बिगड़ चुके समाज में, लेकिन माता पिता बेटा बेटी को बोलने के लिए तैयार नहीं। कारण पता नहीं, कारण ज्यादा ममता हो गया होगा, है ना, या माता पिता के मूर्खता हो गया होगा, माता पिता के पागलपन हो चुका होगा। तो इस रीति से हमारा समाज भी क्या हो रहा है, जी जी रहा है। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, दाऊद तीन बेटों के साथ ऐसा किया, आखिरी स्टेज में दाऊद ने वहां पर भी सक्सेस हो गया। बेटे लोगों को किस रीति से समझाना चाहिए, बेटे लोगों को समझाना चाहिए, बेटे लोगों को सलाह देना चाहिए, बच्चों को अच्छे रास्ते में चलाना चाहिए। मरने से पहले बच्चे लोग एक अच्छा सबक सिखाना है करके मृत्यु के समय में दाऊद ने समझ कर अपने बेटा सुलेमान को अच्छी सलाह देते हैं। देखिएगा पहला राजाओं का दूसरा अध्याय एक से लेकर तीसरा वचन तक। जब दाऊद ने दाऊद के मरने के समय निकट आया, तब उसने अपने पुत्र सुलेमान से कहा। सुलेमान भी अपना पुत्र था, यानी कि बत्सीबा के कोख में आया था, कि मैं मैं लोक की रीति पर कुछ करने वाला हूं, यानी कि मैं मरने वाला हूं, इसलिए तू हियाव बांध कर पुरुषार्थ दिखा। हाँ, हियाव बांधकर पुरुषार्थ दिखा। तीसरा वचन को देखिएगा, बेटा को किस रीति से सलाह दे रहा है। और जो कुछ तेरे परमेश्वर यहोवा ने तुझे सौंपा है, काम के विषय में बता रहे हैं, तू तेरे लिए एक जिम्मेदारी मिला है सुलेमान, तो राजा बनने वाला है, तो राजा बन गया है। जो परमेश्वर ने तुझे सौंपा है उसकी रक्षा करना, तेरे जिम्मेदारी को रक्षा करो। अगर तुम पढ़ाई कर रहे हो उस जिम्मेदारी को तुम उसको रक्षा करना चाहिए। अगर आप जॉब कर रहे हैं उसको रक्षा करना चाहिए, अनकंट्रोल में नहीं जाना चाहिए। हाँ, रक्षा करो। उसके मार्गों पर चलकर, परमेश्वर के मार्ग पर, मार्ग पर चलना, तुम्हारे काम को सही रीति से ध्यान लगाओ और परमेश्वर के मार्ग पर जीवन बिताना। और नेक्स्ट, उसकी विधियों तथा आज्ञाओं और नियमों और चेतावनियों का पालन करते रहना। परमेश्वर की आज्ञा, नियम, विधि, उसके चेतावनियों को पालन करते रहना, उसमें तो सफल होगा। आखिरी में अपने बेटा को अच्छी सलाह दे रहा दाऊद ने। देखो प्रियो, मैं इसलिए इस बात को बताना पड़ा, अगर तुम्हारे जीवन में परिवार मिला है, परमेश्वर ने तुम्हें बच्चे दिए हैं, उन सभी बच्चे को अच्छे रास्ते में चलाने की जिम्मेदारी आपको है। समय के अनुसार उनको डांटिएगा, समय के अनुसार उनको समझाइएगा, समय के अनुसार उनको सबक सिखाइएगा, चेतावनी दीजिएगा और उनको काफ़ी सारे अनुभव को बताकर उन्हें अच्छे रास्ते में चलाइए, परमेश्वर के ज्ञान में, परमेश्वर के मार्ग में चलाइएगा। देखिए प्रियो, आखिर में मैं आपको बताना चाहता हूँ, दाऊद के परिवार बहुत बड़ा परिवार था। उसके माँ भक्तिनी, उसके बाप भी भक्त, और उसके भाई लोग भी बहुत अच्छे एक राजा के पास काम करने वाले थे। लेकिन उनको थोड़ा हिम्मत और परमेश्वर के प्रति जीना बहुत ही कठिन होता था। लेकिन उस परिवार में परमेश्वर ने दाऊद को चुन लिए, परमेश्वर ने दाऊद के हृदय को देख लिए। इसलिए परमेश्वर ने दाऊद को चुनना पड़ा, इसलिए कि उसका कैरेक्टर इतना अच्छा था। दाऊद ने बचपन से ही परमेश्वर के मन के बातों पर ध्यान लगाने वाला था। परमेश्वर के या मनुष्य के दिए हुए हर एक एक जिम्मेदारी में वो प्रयास के द्वारा काम करने वाले एक व्यक्ति था। और बाहरी जीवन यानी कि बाहरी चीज से, यानी कि बाहर से काफी लोगों के सामने एक गवाही के रीति से जीवन बिताने वाला था। लोगों के सामने अपने जीवन को गवाही के तौर से उसको प्रस्तुत किया उसने। और दाऊद ने एक विश्वास योग्य होकर परमेश्वर के सामने और मनुष्य के सामने जीवन बिताया। और परमेश्वर में हमेशा विलीन होना, परमेश्वर में मग्न होकर जीवन बिताया दाऊद ने। छठवीं चीज, जब उसने गलत किया, पाप किया, उसको अंगीकार करने वाले एक व्यक्ति था, बिना घमंड से मैंने किया हुआ गलती सब सही है, मेरे हिसाब से सब सही है करके वो जीवन नहीं बिताया। जब परमेश्वर के आज्ञा के हिसाब से गलत है, परमेश्वर के हिसाब से गलत है, तो उस गलती को उसने अंगीकार करके उनसे माफी मांगा। उसने दो जगह में गलती किया, एक बतशेबा के साथ, एक जनगणना करने के बाद। उन दोनों जगह में भी आखिरी में उसने क्या करता है, क्षमा मांगता है। सातवें, अपने बच्चों के पालन पोषण करने में या अपने बच्चों के परिपालन में थोड़ा सा असमर्थ था दाऊद ने, लेकिन लास्ट में वो भी क्या कर दिया, उसको भी फुलफिल कर दिया। दाऊद के सुलेमान के द्वारा बच्चों को किस रीति से पालन, परिपालन करना चाहिए, बच्चों को किस रीति से चलाना चाहिए, बच्चों को किस रीति से सलाह देना चाहिए, बच्चों को इस संसार में आखिर क्या चाहिए, पिताजी ने जानकर जो सुलेमान का जरूरत था उस परमेश्वर का इंट्रोड्यूस, उस परमेश्वर का परिचय दाऊद ने सुलेमान को दिया। दाऊद सुलेमान को बताया, तू परमेश्वर के पथ पर रहो, परमेश्वर के मार्ग पर रहो, तेरे काम में तुम हमेशा नजर लगाओ, तेरे साथ परमेश्वर रहेगा, तो हमेशा सफल रहेगा। इसलिए प्रियो, परमेश्वर ने प्रेरितों के कामों के वर्णन में बताया था कि मेरे मन के अनुसार चलने वाले के व्यक्ति दाऊद, परमेश्वर के मन के अनुसार जीने वाले व्यक्ति इस रीति से जीना बहुत आवश्यकता है। इसलिए प्रियो, यहाँ तक दाऊद के घटना जो है खत्म हो जाता है। मैंने आपको बहुत ही संक्षिप्त से बताया हूँ, दाऊद के बारे में बताया तो बहुत कुछ है। आप व्यक्तिगत रीति से इन वचनों को और इस अध्यायों को पढ़िएगा और भी आपको ज़्यादा ज्ञान मिल जाएगा। प्रभु इन वचनों के द्वारा आपको आशीष करें। आंखें बंद करें, हम प्रार्थना करेंगे। प्यारे पिता परमेश्वर, मैं धन्यवाद करता हूँ इस पवित्र समय के लिए। इस वक्त में जितने भी लोग हम दाऊद के विषय को लेकर वचन को ध्यान किए हैं, इन वचनों को आशीष करें। आने वाले दिन में और भी काफ़ी सारे बातों को समझने के लिए आप हमें सहायता करें। दाऊद के द्वारा प्रभु आज हम सात चीज़ों को समझ लिए हैं, उन सात चीज़ें हमारे जीवन में लागू करके उसी के अनुसार जीवन बिताएं और हम आपको हमेशा महिमा करते रहें, तेरे स्तुति करते रहें। सारी प्रार्थना यीशु मसीह के पवित्र नाम से विनती करता हूँ पिता परमेश्वर, आमीन, आमीन। पिता परमेश्वर का प्रेम, प्रभु यीशु मसीह की कृपा, पवित्र आत्मा का न्यूनता आज से लेकर युगानुयुग आप सभी के साथ बने रहें। आमीन।